फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel OfficialEnglishGuru पर। फ्रेंड्स, यही एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां आपको जॉब से रिलेटेड सारी अपडेट समय से मिलती रहती हैं, स्पेशली टीचर जॉब से रिलेटेड। तो फ्रेंड्स, इसी प्रकार की एक बड़ी खबर के साथ मैं आपके बीच हाजिर हूं। जैसा कि कल मैंने जूनियर एडेड शिक्षक भर्ती पर एक वीडियो पोस्ट किया था, जिसमें बहुत सारे साथियों की कमेंट्स मिले हैं, जानकारी जो आपके लिए लेकर आए हैं। भर्ती का आधार क्या होगा, किस विषय में आप आवेदन कर सकते हैं, क्या होगा सिलेबस, कितने पेपर होंगे व कितना रहेगा कटऑफ का प्रतिशत, कैटेगरी वाइज बताने वाला हूं। भाषा में किन विषयों में हम आवेदन कर सकते हैं, विज्ञान व गणित के लिए कौन-कौन से विषय, यानी कि जैसे कोई कैंडिडेट बीएससी किए हुए है तो विज्ञान या गणित दोनों में से किस में आवेदन करे, और बीएड कितने प्रतिशत क्वालिफाइंग होना चाहिए, यानी कि बीएड में कितने प्रतिशत हैं तो आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। क्या अभी आपने हाल ही में सीटेट एग्ज़ाम दिया है, ऐसे छात्र भी आवेदन कर सकते हैं या नहीं, तो ये सारी अपडेट्स इस वीडियो के माध्यम से मैं बताने वाला हूं। तो चलिएगा फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, स्क्रीन पर आपके कमेंट्स में बहुत सारे प्रश्न थे, तो इतने प्रश्नों के जवाब देना मुश्किल था, तो मैंने सोचा एक आपके समक्ष वीडियो प्रस्तुत करूं जिसमें सारे कमेंट्स का जवाब एक साथ आपको देने जा रहा हूं। जैसा लिखा है कि 22 फरवरी से आवेदन, 11 अप्रैल को होगी परीक्षा। बीएड या बीटीसी वाले अप्लाई कर सकते हैं। जूनियर टेट और सीटेट आपके पास होना चाहिए। फ्रेंड्स, बीटीसी या डीएलएड पूर्णतः मान्य है, आप सभी लोग फॉर्म डाल सकते हैं। जूनियर एडेड विद्यालयों में प्रधानाध्यापक तथा सहायक अध्यापक भर्ती विशेष। फर्स्ट पॉइंट में फ्रेंड्स मैंने लिया है, इस भर्ती की अधिसूचना 18 फरवरी 2021 को जारी होगी। अभी केवल जीओ या एडवाइजरी ही जारी हुई है, पहली बात तो ये समझ लीजिए। हाँ, सेकंड पॉइंट पर देखिएगा फ्रेंड्स, इस भर्ती में चयन का आधार केवल स्नातक तथा जूनियर लेवल यूपीटीईटी सीटीईटी परीक्षा है, अतः बीटीसी या बीएड वाले छात्र इसमें आवेदन कर सकते हैं।
थर्ड पॉइंट फ्रेंड्स देखेंगे आप, प्रधानाध्यापक तथा सहायक अध्यापक भर्ती परीक्षाएँ अलग अलग होंगी, जो कि 11 अप्रैल को अलग अलग मीटिंग में कराई जाएँगी। फोर्थ पॉइंट को देखिएगा फ्रेंड्स, सहायक अध्यापक हेतु परीक्षा में प्रथम प्रश्न पत्र सामान्य ज्ञान का होगा, जो कि सभी के लिए अनिवार्य है। इसमें 50 प्रश्न होंगे, जबकि द्वितीय प्रश्न पत्र में अभ्यर्थी को भाषा या गणित या विज्ञान या सामाजिक विज्ञान विषय में से कोई एक खंड चुनना होगा। फ्रेंड्स, यहीं पर आप ठीक से समझ लीजिएगा। भाषा भाषा का मतलब इसमें हिंदी, अंग्रेजी, संस्कृत, जो भी आपकी इनमें से एक भाषा रहेगी उसी को चुनना है। गणित, बीएससी गणित वाला कैंडिडेट गणित चुनेगा और विज्ञान वाला विज्ञान, और सामाजिक विज्ञान यानी कि आर्ट विषय में जिसका भाषा से कॉम्बिनेशन नहीं बन रहा है तो वो सामाजिक विषय का चयन करेगा। इनमें से किसी एक खंड को चुनना है और इस खंड में से यानी कि जो आपका सब्जेक्ट से रिलेटेड है इसमें सौ प्रश्न होंगे। भाषा में हिंदी या अंग्रेजी या संस्कृत का चयन करना होगा। परीक्षा की अवधि ढाई घंटे की होगी, यानी कि जो पेपर है वो आपका ढाई घंटे का होगा। फिफ्थ पॉइंट पर फ्रेंड्स देखेंगे, परीक्षा में उत्तीर्ण होने के लिए अनारक्षित वर्ग यानी कि जनरल कैटेगरी के लोगों के लिए, अभ्यर्थियों के लिए पैंसठ प्रतिशत, जबकि आरक्षित वर्ग यानी कि ओबीसी एससी के अभ्यर्थियों को 60% पासिंग अंक लाने होंगे, यानी कि सुपर टेट की तरह फ्रेंड्स। सिक्स नंबर पॉइंट्स को आप देखिएगा, प्रधानाध्यापक की भर्ती परीक्षा हेतु आवेदन करने के लिए उसे स्नातक तथा सहायक अध्यापक के रूप में कम से कम पाँच वर्षीय अनुभव होना चाहिए, या यह अनुभव किन विद्यालयों का होगा इसके लिए अधिसूचना जारी होने तक प्रतीक्षा करें। यानी कि प्रधानाध्यापक बनने के लिए पाँच साल का सहायक अध्यापक के पद पर अनुभव मांगा है। अब देखने वाली बात ये होगी कि अधिसूचना जब जारी होगी तब पता चलेगा कि ये पाँच वर्षीय अनुभव आ, सरकारी विद्यालयों का ही होगा या मान्यता प्राप्त विद्यालयों में जो अप्रूव टीचर हैं वह भी मान्य होगा। इसके लिए अभी हमें प्रतीक्षा करनी होगी। सेवन नंबर पॉइंट्स पर देखेंगे फ्रेंड्स, प्रधानाध्यापक भर्ती परीक्षा वाले प्रश्न पत्रों में विद्यालय प्रशासन यानी कि ये सब्जेक्ट रहेगा, ये आपका पाठ्यक्रम रहेगा हेडमास्टर के लिए, जो प्रधानाध्यापक या प्रधानाचार्य जो भी कहें, भर्ती परीक्षा के लिए प्रश्न पत्रों में विद्यालय प्रशासन विषय संबंधित जानकारी, शिक्षा संबंधी आयोग अधिनियम पूछे जाएँगे। और आठवां पॉइंट है फ्रेंड्स, इस भर्ती परीक्षा से केवल इस भर्ती परीक्षा से पहले कोई यूपीटीईटी परीक्षा नहीं होगी, यानी कि अब कोई यूपीटेट जूनियर का होने वाला नहीं है।
नाइन्थ पॉइंट को देखेंगे फ्रेंड्स, 2011 से पहले जिन लोगों ने बीएड किया था, यानी कि जो लोग 2011 से पहले बीएड थे उन पर 50 परसेंट जनरल व एससी ओबीसी 45 परसेंट की बाध्यता नहीं रहेगी, क्योंकि 2011 से पहले ऐसा नहीं था कि जो 50 परसेंट से कम वाला हो वो बीएड ना कर सके। पहले ऐसा प्राविधान था कि वो 50 परसेंट कम अंक पर भी बीएड कर सकते थे। ऐसी स्थिति में उनको पीजी के 50 परसेंट से ऊपर की मार्कशीट दिखानी होती थी जब वो एंट्रेंस फॉर्म भरते। बाद वालों पर ये व्यवस्था लागू हो सकती है। नोट, यदि सरकार 2011 से पहले वालों को छूट नहीं देती है तो कोर्ट तैयार बैठी है, इसलिए निश्चिंत रहें। 2011 से पहले पहले बीएड करने वाले भी इसमें अप्लाई करेंगे। दसवें पॉइंट में देखेंगे फ्रेंड्स, 31 जनवरी को आयोजित सीटेट का परिणाम 20 फरवरी तक आ जाएगा और जो जूनियर सीटेट में पास होगा उसको मौका मौका देना ही पड़ेगा इस भर्ती में। इलेवेंथ पॉइंट को देखेंगे फ्रेंड्स, लैंग्वेज यानी कि भाषा में कॉम्बिनेशन की बाध्यता नहीं है, जैसे कि TGT PGT में रहती है। तो लैंग्वेज में आपके पास कोई भी लैंग्वेज हो, जैसे कि इंग्लिश की बात करें तो रहता है कि आपके पास इंग्लिश लिटरेचर होना ज़रूरी है, लेकिन इसमें ऐसा नहीं है। ऐसे ही हिंदी की बात करें तो वो इंटर में संस्कृत की बाध्यता रहती है, लेकिन इस वाली भर्ती में लैंग्वेज में कॉम्बिनेशन की बाध्यता नहीं रहेगी। हिंदी, इंग्लिश, संस्कृत जो भी भाषा बीएड में लिया ली हो या आपके पास ग्रेजुएशन में रही हो, उसके आधार पर आप फॉर्म भर सकते हैं। हिंदी के लिए संस्कृत का होना अनिवार्य नहीं है, जैसा TGT में होता है और PGT में। संस्कृत अलग विषय माना गया है। इस एडवाइजरी से केवल इतनी ही जानकारी प्राप्त हुई है, बाकी विज्ञापन आने पर स्पष्ट होगा। फ्रेंड्स, सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं। आप अपनी तैयारी में लग जाइए, आपको सफलता अवश्य मिलेगी। Thank you friends.